मैं तो सम्मिदान को बदलने नहीं दूँगा चाहे वो किसी स्तिति में हो चाहे अपनी जानी भी लगाना पड़ा तो हम बराबर उसको लगाएंगे मैं ये पूछना चाहता हूं मोदीजी को और उनके लोगों को अरे बार बार आप राममंदिर का क्यों उठाते हैं इस देश को न्याय आखिर क्या लगता है किन-किन मुद्दों पर कॉंग्रेस अब जाती है कि मिलना चाहिए जनता को देने के लिए तयार है और आज मोदीजी जो किट्साइज कर रहे हैं सिर्फ गांदी फैमिली पर यही दर्शाता है कि अपने राहूल गांदीजी से वो ड प्रदानमिक्री सभाओं में कह रहे हैं कि क्यों गिंती जरूरी है अप संसस क्यों जरूरी है निच सो च्यान में में आप 529 सीटों पर लड़े 2004 में 417 पर 2009 में 440 और 2014 कि अगर हम बात करें तो 464 सीटों पर लड़े थे लेकिन इस बार जो संख्या का आंकड़ा है इंडिक कि अलाइंस से जुड़ाओ के बाद आप महत्कुन गुमिका निभा रहे हैं उसमें और आपके चेहरे के तोर पर अलाइंस मजबूत भी हो रहा है तो लेकिन सीटों के संख्या कॉंग्रेस की कम हो रही है जब अलग-अलग लड़ते हैं नाचरली थोड़ा सा धक्का लगत है और एक दूसरे से लिड़ते रहे हैं और हमारा जो आकड़ा अपने का हमारा आकड़ा इस बार तो बहुत बड़े का इसमें कोई सब्सक्राइब बताना चाहिए नहीं अब भी क्योंकि बीजेपी चार सो पार कह रहे हैं तो रहूर गांधी कह चुके एक सो पचास से कम स समीधान के साथ चेड़ चार की गोंज हुई तो मोधी कह रहे हैं कई के लिए कर रहे हैं चाहिए आपको तो मालूम है कहीं पार्टी के एंपी उनके बीजेपी के और कहीं उनके एमेलेज आरेसे के मोहन भागवत जी यह सभी लोग कह रहे हैं कि आपको समेधान बदलना है तो टू-थर्ड मेजॉर्टी होना तो वो टू-थर्ड मेजॉर्टी अरे इनका तो फिलोसोफी ऐसी है ऐसा फिलोसोफी है कि माहिलाओं को वोटिंग का रिकार भी नहीं देना चाहिए चुनोतियों के बावजूद भी आप एक अच्छा बहुमत लेकर आएंगे यह पूरा विश्वाद बहुमत मैंने कला कि इंडिया आलाइंस जरूर बहुमत में आये कि इनको सत्ताप में आने से रोक देंगे रावल गांधी जी ने भी कही कि कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो देखकर पीयमोदी घबरा गया है भाजबाद दली तोबिसी की स्टी मिटाना चाहती है जाती जन करना को कोई शक्ती नहीं हो जो करना है अपने को सोलह हजार तक इनोंने कमा लिया और बड़े बड़े ऑफिसस बनवा लिया कहां से आये भी है कोन मुफत में देता है तो उन लोगों के पास तुम पैसे लिए या तो डरा के लिए धमका के लिए या उनको काम का दुश्वत जो देते हैं चलो भई तो यह दंदा तुम करों तो सब इन्वीजिबल है इसलिए कि डर के इनके जो डराने का ढंग है एडी का सीवी आई का एपना इंकम टैक्स का यह डराने के लिए डराते हैं बहुत से लीडर उदर चले गए और वह वह अपने आइडिलाजी पे नहीं गए तो ओडरा डरा के उनको उन्होंने लिया है रामंदिर मूर्ति स्थापना में कॉम्रेश ने नहीं जाने का फैसला लिया राजनितिक कारणों से अब चुनाओ के मैदान में गुनाया जा रहा है राम विरोधी करारत किया जा रहा है इनको यह किसको इन्विटेशन दिये पार्टी के नहीं से दिये करनाटक के दलित परिवार का एक ऐसा चहराज जिन्होंने बच्पन में एक अगनी विभीशिका देखी सरकारी स्कूल में पढ़े वकालाग करके अपने हक खुक के साथ उन्होंने आवाम को राहत दिलाने की बात की राजमिती में जब सीधियां उनके सामने थी तो एक-एक कदम ऐसे चड़े कि देश की सबसे पुरानी प्रतिस्थित राजमितिक पार्टी के मुखिया बने हमा बेहत करीब आपके दिल में भी रहा है और अब पूरा देश पर आपकी निगाएं हैं बात करें वर्तमान चुनाओ के हालात की तो इस चुनाओ में एक प्रश्न पूरे देश के सामने है कि देश की सबसे प्रतिस्थित पार्टी पिसले एक धसक से जिस पर रोज कोई ना क प्रभात बीजेपी या केंड सरकार कर रही है और अपने अस्तित्तु की लडाई लड़ रही आखिर कब तक जनता का इंतजार करेगी क्यों कॉंग्रेस के सामने ऐसा वक्त आकर खड़ा हुआ है देखिए मैं एक कॉंग्रेस प्रजिगेंट हूँ दलीत होना क्ये कोई मेरे हाथ में नहीं था उठोर मन दलीत कराने में तो पैड़ा हो गया है लेकिन मैं कॉंग्रेस पाटी का एक सिपाय हूँ और कॉंग्रेस पार्टी को और उसके विचारदारा को अब मैंने अपने अपने आपको समर्बित किया है और मैं चाहता हूँ कि कांग्रेस की एडिलोजी को अगर हम बढ़ाएंगे तभी देश में सुख, शान्ती और सम्रद्धी आएगी और मैं जो कुछ भी बच्पन में था यह unfortunate की incidents ऐसे हुए जो शायद बहुत कम लोग मेरे बाज़े में जानते हैं और बहुत कम लोगों को यह मालूम है कि हमने कैसा अपने जीवन में आगे आये, कैसा पड़े और आगे पार्की में किन-किन पदों पे रहे, वो पूरा एक इध्यास आपके पास भी होगा और मैं भी आपको यही कहना चाहता हूँ कि जब आपको opportunity मिलती है, उसका भरपूर फाइदा आप उठाना लोगों के हितों में अगर आप सिर्फ सत्ता के लिए और सत्ता के लोग में भटकते रहे, तो जिस मकसद से आप politics में आये हैं, वो पूरा नहीं होगा अगर वो मकसद पूरा करना है, आपको त्याग भी करना पड़ेगा, आपको लड़ना भी पड़ेगा, आपको लोकों के समश्याओं के बारे में सूचना भी पड़ेगा और कोई बहुत से लोग ऐसे आते हैं politics में, कि वही अब बस मैं इस बार लड़ूंगा नहीं और चन्द लोग ऐसा बोलते हैं, मैं politics से retire होता हूँ, पार्टिक से retire होना ये कोई solution नहीं है, जिस मकसद से आपने इस party में आया, जिन उसलों के लिए आप लड़ना चाहते थे, जब तक वो लड़ाई पूरी नहीं होती है, मैं retire होता हूँ, मैं छोड़ देता हूँ party, ये सब ठीक नहीं है, ये एक चन्द लोग इसका मजाग बनाते हैं, कि आप किसी भी फार्म में लड़ो, ये निसेसरी नहीं है कि MLAE होना, YMPE होना, दूसरे दूसरे और तरीके हैं, जनता के समस्याओं को आप स्पंदन करना, और वो अगर आप करते गए, तो डेफिनेटली आप देश के लिए, जनता के लिए, गरीब और पिछडे लोकों के लिए, कुछ शेवा कर रहे हैं, एक आपको शान्ती मिलती है। अप न्याई की बात कर रहे हैं गोशना पत्र में, वचास पेज का गोशना पत्र कई तरहें का न्याई दे रहा है, दरातल पर आपके नेता रहूल गांधी यात्रा भी कर चुके हैं, इस देश को न्याई आखिर क्या लगता है, किन-किन मुद्दों पर कॉंग्रेस अब चाहती है कि मिलना चाहिए? गांधी फैमिली पे यही दर्शाता है कि अपने राहूल गांधीजी से वो डरते हैं जो हमने जो नाहे पत्रिका निकाली हैं उसमें हमने पांच नाहे जनता को देने के लिए तयार है जो इंडिया गटबंदन कि लोग भी यही चाहते हैं निता लोग कि यह पांच गयारंटी जो न्याय की गयारंटी है यह हम पावर में आने के बाद उसमें फिर 25 गयारंटी जो है एक-एक में अलग-अलग गयारंटी हैं तो वो गयारंटी हम जनता को देंगे, पहली एक ग्यारेंटी है, युवान याई के लिए एक लाक रुपए हर साल अप्रेंटिसिप कोर्स कम्प्लीट करने के लिए, स्किल डेवलपमेंट के लिए, याने हर मेना उनको 8500 से ज्यादा पैसा मिलता है, तो वो अगर सक्षम हो गए उसमें, तो नाचरली उनको नवकरी, दूसरे जगे प्रावेट फर्म में भी हम लगाएंगे, गौवर्मेंट में लगाएंगे, हर जगे हमारी कोशिस रहेगी कि इन सभी युवाओं को काम देने के लिए पूरी कोशिस हम करेंगे, एक, दूसरा है हमारा नारी नहाएं, ये सालाना हम जो घर की महिला सबसे बड़ी होती है, जो घर चलाती है, उसको एक लाद रुपे सालाना हम देंगे, याने मंतली 8500, 600 कितना होता है बाठी हे 12 में, तो 8500 से ज़्यादा उनको मिलेगा घर चलाने के लिए, और खुशाली के तरफ और फैमिली चलेगी, ये हमारा दूसरा मुद्धा है, तीसरा कर्ज माफी का, जो किसान नय है, ये उसकी MSP Guarantee, कानून के तरह दिलाना, और स्वामिनातन फार्मूली के अंदर, जिजज़ जगे वो बैट सकते हैं, वो फार्मूला में, उसकी मदद भी हम खरेंगे, और चौता जो है, श्रमिक नाय, इसमें क्या है, आज कल मोदी जी ने, जितने भी लेबर के भलाई के कानून थे, या उनके अच्छाई के लिए थे, वो कानून उन्होंने, बहुत से कानून खतम कर दिया, जो फैक्टरी आक्ट 1946 में, डाक्टर वाव साव मेड करने, उस वक्त, एक्जेक्टूटिव काउंसिल में, लेबर डिपार्टमेंट देखते थे, उस वक्त उन्होंने, ये कहा ब्रिटिशरों को, ब्रिटिश लोग, आट खंटे काम करते हैं, तो हिंदुस्तान में, आप लोग बारा घंटे क्यों ले थे, तो उन्हों उन्होंने ये उस वक्त बनाने के बाद, हिंदुस्तान में भी आट घंटे का काम, चलना और लोगों को आट घंटे तक खीक काम करते, तो ऐसे जो चीज़े पहले से थे, जाए प्राविडेंट फंड हो, ये साय हो, आट घंटे काम करना का हो, महिलाओं को लीव हो, ये सब चीज़े उसमें थी, इन्होंने एक एक करके खतम किया, और तो लोगों को बोलते हैं, बारा घंटे काम करना चाहिए, हमारे लोग बहुत ये हैं, काम नहीं करते हैं, ये चीज़े उन्होंने हमेशा बोलते आए हैं, इसलिए हम एक गारंटी देना चाहते हैं, कि मज़दूरों को उनके कानून के तहट भी मदद करेंगे, और जो बनरेगा में काम करते हैं, उन लोगों को भी हम मिनिमम चार सो रुपए हम फिक्स करेंगे. गारंटी जारी करने का असर कितना देख रहे हैं, क्योंकि चुनाव अब शुरू हो गया है, मत पेटियों में मत डलने प्रारंब हो गया है. यह तो हम देख रहे हैं, क्योंकि इसका असर हमने अल्रडी करनाटक में देखा है, हिमाचल में देखा है, तेलंगाना में देखा है, और इसको हम इसलिए बड़ावा हम दे रहे हैं, कि मैं और राहुल गांदी जी साइन करके यह कार्ड घर घर भेज रहे हैं, और हमारे बूत लेवल के वरकर हर घर में यह पहुंचा रहे हैं, तो इसलिए यह श्रमीक नाय एक और पांचवा जो है हमारा, गिंती करो, सामाजिक वा अर्थिक एक समानता लाने के लिए, हर वरक के एक सेंसस होना, जिसमें वह पड़े लिखें कितने हैं उन घर में, ग्राजुट्स कितने हैं, खेत कितना हैं, या उनके जीने के लिए उनका जो इंकम है सफिसेंट है क्या नहीं, ऐसे वरक के लिए क्या करना चाहिए, इस पर राजनितिक तोर पर सवाल भी उठ होते हों है, प्रदानमत्री सभाओं में कह रहा है कि क्यों गिनती जरूरी है, गिनती है, अब सेंसस क्यों जरूरी है विश्यक्त, आप सेंसस जो 2017 का, अब 2021 का बनाएं, उन्होंने बाहर नहीं निकाला, जो नहीं निकाला, कि जब आप census में सब चीज़े ला सकते हैं वही literacy क्या है उसके बाद में income कितना है health का क्या issue है यह सारी चीज़े हमारे इसमें आते हैं वैसा अब यह क्या है जिन जिन लोकों को तकलीब है और इन्होंने तो पंचवार्शी के उजना ही निकाल दी पहले पंचवारसी के उजना में क्या होता था कि कौन के सिंसस के मुताबिक कौन किस वर्क के लोग या किस पावर्टी लाइन के नीचे जो है इन लोगों को किन-किन चीजों के आउशकता है एजुकेशन का, स्किल डेवलप्मेंट का, जमीन का, ठेनन्सी का, ये सारे चीज़े आने के मालूम होने के बाद ही आप कुछ कर सकते ना जो अगर आपके पास कोई डाटा नहीं है, कोई मालूमात नहीं है, तो अंदेरे में थोड़ी आप प्लानिंग कर सकते हैं और इन्हों ने तो वो पंचवार्शी के उजनाओं को निकाला तो नीती आयोग पाट पड़ा रहे हुँँँँग सो नीती आयोग से आज तक एक नहीं पॉलिसी नहीं बनी जो गरीबों के बेनिफिट में गरीबों के लिए मिलना चाहिए चर्चाओं में है गोशना पत्र भी और गारंटी कार्ड भी और चंता के बीच में लोख पर भी हो रहा है लेकिन एक बड़ा सवाल यहां खड़ा हो जाता है 1906 में में आप 599 सीटों पर लड़े 2004 में 417 पर 2009 में 440 और 2014 की अगर हम बात करें तो 464 सीटों पर लड़े थे लेकिन इस बार जो संख्या का आंकड़ा है इंडिक अलायंस से जुड़ाओ के बाद आप महत्पुन भूमिका निभा रहे हैं उसमें और आपके चहरे के तोर पर अलायंस मजबूत भी हो रहा है तो लेकिन सीटों के संख्या कॉंग्रेस की कम हो रही है कि देखिए कि यह पहले की बात है जब अब इंडिया अलायंस बनाए हैं तो हर कि स्टेट में एक तो रीजनल पार्टीस भी मजबूत बने हैं और उनके साथ जो कॉंग्रेस पार्टी का अलायंस है वो भी मजबूत है और आप कहेंगे कि सीट घट रहे हैं देख जब अलग-अलग लड़ते हैं नाचरली थोड़ा सा धक्का लगता है और एक दूसरे से लड़ते रहते हैं लेकिन इस बार हमने तई किया और आप पूछ रहें कि आपके सीट कम लड़ रहे हैं कि हम यह चाहते हैं कि सबको स्पेस मिले अब सबको जगा मिले और कहीं अगर हमको थोड़ा सा दिक्कत है थोड़ा सा हमको सेक्रिफाइस करना पड़ता है इंदे इंटरस्ट अफ यूनिटी हम वो स्पेस बहुत से हमारे सातियों को दे कर मजबूत बनाने का हम इरादा किये हैं किसी हालत में मोदी जी को फिर से इस देश का प्रदान मंत्री नहीं बनने देंगे क्योंकि हम रोख रहें बीजेपी को और इंडिया अलाइन्स उसको रोखेगी हम यह नहीं करते से मैं अकेला करूंगा मेरी पार्टिय के लिए हम सब मिलके उनको जरूर रोखेंगे और हमारा जो आकड़ा हमने कहा हमारा आकड़ा इस भार तो बहुत बड़े इसमें कोई स सब्सक्राइब देखिए यह चीज़े क्या है कि 400 पार्ट गनीमत है भी मोदी जी 600 पार नहीं बोले क्योंकि पार्लमेंट की जो एंपी की संक्या होती है जी 543 अब वो यह नहीं बोले कि 600 पार बहुशा उनको कोई कहें होंगे नहीं कुछ कहना भी है तो आप यह 543 के अंदर ही करो तो उसी लिए वो 400 पार का अकडा बता रहे है लेकिन इस बार 400 पार अकडा उसको नहीं मिलेगा जी मैं ओ यह कहूंगा कि जब हम उनको डिफीट दे रहे है और डिफीट देने के लिए जो संक्या होना चाहिए वो संक्या हमारे पास है जी सो नाचरल वो तो उससे कमी आएंगे ना जादा आने का सवाल ही नहीं है एक बड़ा सवाल इसी में खड़ा हो जाता है जब 400 पार का नारा दिया गया तो एक बयान भी राजनितिक दोर पर आया कि 400 पार चाहिए क्यों आरक्षन समीधान के साथ छेट-छाड की गूंज हुई कॉंग्रेस ने चुनाविस हभाओं में इस मुद्धे को भुनाया भी है और एक तरीके से कॉंग्रेस का ये मैसेज की 400 पार क्यों चाहिए बीजेपी को ये क्यों के बीच में खड़के जी क्या सोचते हैं कि को मैं तो समीधान को बदलने नहीं दूंगा चाहे वो किसी स्तिती में हो चाहे अपनी जानी भी लगाना पड़ा तो हम बराबर उसको लगाएंगे लेकिन जो मोदी कह रहे हैं कई के लिए कर रहे हैं 400 पार आपको तो मालूम है कहीं पार्टी के MPs उनके BJP के और कहीं उनके MLS RSS के मोहन भागवजी ये सभी लोग कह रहे हैं कि आपको समीधान बदलना है तो टू-थर्ड मिजॉर्टी होना तो वो टू-थर्ड मिजॉर्टी एक समीधान को धौश करने के लिए खतम करने के लिए वो मांग रहे हम जो मांग रहे हमको मेजॉर्टी दे हो हम जंता के भलाही के लिए मांग रहे जंता के अच्छाही के लिए मांग रहे और जो हमने पहले काम किया राइट फॉम पंडी जवरलाल निरुजी से लेकर अपने लालबादुर शास्त्री इंदिरा गांधी देन राजु गांधी जी आप हमारे देखिए सब गरीबों के लिए हमने जो पंचायत राज लाया आज मामूली से मामूली आगमी निच्चे के तपके अला आज अद्यक पहले कभी हुआ था इन्होंने किये थे अरे इनका तो फिलासोफी ऐसी है ऐसा फिलासोफी है कि माहिलाओं को वोटिंग का रिकार भी नहीं देना चाहिए तो यह उनका उसूल है और उनके जो गुरूज हैं पहले जो सिखाएं उनको यही माहिलाओं को कमजोर रखना माहि महिलाओं को कोई पॉलिटिकल पावर नहीं देना अगर आज महिलाओं कोई अगर किसी ने किया वो कॉंग्रेस ने किया अब ठीक है जोर से बात करते हैं अगर भाशन से सब कुछ होता है तो मोदी जी को सोचना चाहिए कि सिर्फ भाताओं से देश बढ़ता नहीं कामों से ब बढ़ता है अब दलीत लोग आज तक उनको एजुकेशन नहीं था सिर्फ एक क्लास के लोगों को था तब अब जब बढ़ रहे हैं बैकवर्ड के लोग जब बढ़ रहे हैं ट्राइबल लोग जो जंगल से भार आकर अपना विद्या हासिल कर रहे हैं इनको जड़ा मिर्ची लगी है लोगों को मिर्ची तो आपके घोशना पत्र से भी लगी हुई है पीम मोधी करें टुस्टी करन की बुवा रही है राजनात सिंग कहते हैं कि इसमें सच्चर कमेटी की रिपोर्ट और सिफारिसों की गुंज है अलव संक्या कल्यान के नाम पर उन्होंने अलग से रखा हैं आप ही साथ ही रहे और अब बीजेपी के मंत्री बने हुए वो करें जंता को पिंजरे में कैद करने का गोशना पत्र है कॉंग्रेस का आखिर गोशना पत्र के बाद से ऐसी खलबली क्यों है तो हम गरीबों के लिए बहुत से यहीं बोला ना आपको हमने 25 जो दी है क्या सत्ता में वापस गोशना पत्र के जरीए आ रहे हैं क्या यह तो यह हर एक देखिए गोशना पत्र तो जरूरी है डिमोकरसी में लोगतंत्र में यह जरूरी है कि लोकों को बताना अगर आप सत्ता में आए तो क्या करने वाले हैं तो हमारा यह गोशना पत् कुछ बोल के कि यह मुसलमानों का है मुसलिम लीक का है यह इसा कोई है तो यह मुसली सीमीघ के साथ कि अजादी के पहले धोस्ति करके सटा में ऐ ठ्वेश्ट-बेंगौल में फुद्र सभी जगे कॉर्परेशनों में जीते थे वोई लोग हमको पार्ट पड़ा रहे एक और दूसरी चीज यह है देश में देखिए जब तक सारे सारे वर्क के लोग उनकी अगर इंकम नहीं बड़ेगी उनकी उनको अगर आप ताकत नहीं देंगे तो आप मुश्किल में पढ़ जाएंगे क्योंकि जो स्वातंत्र पहले जिस्तिती थी वही लाना चाहते हैं हम और उसको पदलने के लिए हम मेरू जी लालबादुर शास्त्री जी इंद्रा गांधी जी और राजिव गांधी हम सभी ये सभी लोगों उसकी कोशिश की ग्यारेंटी ये मोदी का वचन है क्या वचन है दो करोड नोकरी देतू बोले एक खुबी नोकरी नहीं मिली पंद्रा पंद्रा लाग काला दन लाग कर कॉंग्रेस का पैसा बहुत काला दन बाहर है बोले कहा है दस साल हो गहा है क्या दूंड के अपने घर में लेके गहे तो ये जो है इनकी मनशा जो है ठीक नहीं है सुदारने के वज़ा है आप लोग कॉंप्लिकेट कर रहे इस्यूस को और करके करेट कर रहे इससे मुल्क बढ़ता नहीं लेकिन खड़के जी चुनाव लड़ने में पूरा एक मनेजमेंट भी होता है और कुछ चुनोतियां ऐसी है कि एक तो कारकरता को चार्ज होने की जूरत है अनाया सी एक ऐसा माहौल हो गया कि लोग ज़्यादा तर कॉंग्रेश छोड़कर बीजेपी की तरफ मूग कर रहे थे इसके अलावा आपके अलाइन्स के साथ ही है उन पर केंद्रे जाच एजेंशियों की नगाए है कुछ तो जेल में हैं कुछ जाच के दाएरे में हैं आपके खाते भी बंद कर दिये गए थे सुप्रीम कोट से आपने खुलवाए तो इन तमाम चुनोतियों को आप लोगतांत्रिक व्यवस्था के लिहाज से समयधानिक हक और चुनाव के महावल के लिहाज से कैसे देए देखिए चुनाव लोगतांत्र में तो लड़ना है लडने के लिए लेवल प्लेइं ग्राउंड होना है हमको क्रिकेट के महिदान में लिजाएंगे और पिछ में एक दस बारा खड़े वहां यहां डालेंगे तो मैं कैसा खेल सकता हूँ और आप जब बैटिंग करेंगे या बॉलिंग करेंगे वो पूरे खड़े मुझ के कि इन अपोजिशन को लेवल प्लेइंग ग्राउंड नहीं देना लेवल प्लेइंग ग्राउंड नहीं देना और वो हमेशा यही करते हैं यही कहते हैं मारे पार्टी से लोग जो जाते हैं जिनका विश्वास उसलों पर नहीं है और कोई डर जाते हैं अब जो डरता है उसको क्या अउश्द देना चाहिए वो डरने वाला मर जाता है तो ऐसे मरने वाले उदर जा रहे हैं तो इन चुनोतियों के बावजूद भी आप एक अच्छा बहुमत लेकर आएंगे ये पूरा विश्वास है लोग देगी यही बात है एक बड़ी बात रावल गांधी जी ने भी कही कि कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों देखकर पीम मोधी घबरा गया है भाजबाद दली तोबिसी किस्टी मिटाना चाहती है जाती जंगन्ना को कोई शक्ती नहीं रोग सकते हैं तेक्ट जो करना है पन थे और इंद्रा गांधी जी भी उनको सपोर्ट करें उन्होंने हावनूर कमिशन पिठाकर उन्होंने पहला रिपोर्ट इप्लिमेंट किया और उससे क्या होगा हम 1978 में भारी भूमत से जीती हम वहां हालांकि लोग कही देते ही अमर्जेंसी का यह है लोग के कहीं देदे की बैकवर्ट क्लास करें यह लोग इंप्लिमेंट कर रहे है यह लैंड रिफार्म से इंप्लिमेंट कर रहे है यह मर जाएंगे ऐसे ही सबकी कल्पना थी लेकिन लोकों ने उस कल्पना के बहार इतना प्रोट्सा दिया मैं खुद 9000 से जीता था 72 का ए 28 में मैं 17,000 से जीता है तो यह जो चीजे लोकों को जब उसका बेनिफिट मिलता है तब लोग तुमारे साथ वहते हैं अब मोदी चीज ऐसा तुम तुमारी यह बाट रहे हैं वो बाट रहे हैं फलाना तुमारा घर का जाज करी यह कोई सादार्ण आदमी बोले कोई आदमी कभी खुर्ची पे नहीं बैटा अरे इन्हों तो साड़े तीन साल साड़े तेरा साल चीप मिनिस्टर रहें अब दस साल इन्होंने कम्प्लीट किया प्राइमिनिस्टर होके फिर भी यह मैं कहूंगा कि नहीं कहिना चाहिए मैं माफी जाता हूं लेकिन इन्होंने तो बच्चों के जैसा आर्गुमेंट करते हैं के बच्चों से बच्चे जैसा बोलते ना वह वैसा यह लोग भूलते हैं आपको तो बड़ी सोचोना चाहिए यू शूब बिगव में स्टेट्समेल अब उदान जैसा कि मैं पड़ा कहीं कि पंडी जवरला लेरु जी जब एलेक्शन लड़ में जो ये उसी वक्त ड्र मानोर लोहिया जी भी लड़ रहे थी जब ना जीप थी ना पैसे थे आईसा में ने पड़ाओ जी तब पंडी जवरला लेरु जी ने उनको थोड़ा पैसा बेजा और एक जीप भी बेज़ा तब लोहिया जी ने वो पैसे जितने दीज़ते वो तो खर्चा के लिए रख लिए है लेकिन जीप वापिस बेज़ती है तो आईसे लोग डेमोकरसी को टिका सकते हैं अपने दुश्मन नहीं बोलता अपने विरोधियों को भी जो संभाल के चलते हैं उनको डेमोकरसी में विश्वास है हम समस्थ है यहां तो डेमोकरसी में कुचलने का एक ही काम हमारा 18 लाख स्वारी 14 लाख रुपए का यह नहीं पर है अपने रिटर्न में तो हमको 135 करोड़ों को चुपाना यह कहा है अरे खुद तो अगर लोगों के पास इन्होंने इतना जमा कर लिया इन्दा नेम आप एलेक्शन बॉंड कम से कम 6,000 से सारी 16,000 तक इन्होंने कमा लिया और बड़े-बड़े आफिसस बनवाली है कहां से आये भई है कुन मुफत में देता है तो उन लोगों के पास तुम पैसे लिए या तो डरा के लिए धमका के लिए या उनको काम का रिश्वत जो देते हैं चलो भई तुम चंदा लो यह दंदा तुम करो वो करें फिर हमको बोलते हैं के हरिश्चंद्र माहत्मा अपने हैं चंदा लेते हो काम देते हो डराते हो पैसा लेते हो अर इतने लोगों को आपने जेल में डालने की धमकी दिए वह पूरा चंदा दिये और बहुत से कंपनियां जो लॉस में प्रॉफिट में नहीं है वो लोग के पास तुम चंदा ले रहे हैं कैसा देते हैं कि मेरा नहीं आप अपने पेपर में ही मैं पढ़ा जी मैं अकसर तुमारा पेपर पढ़ते रहता हूं सारजनिक तोर पर भी हो गया हो तो एक बड़ा सवाल सर यह उठ जाता हिंदी बैल्ट पिछली बार जब 2019 के चुनाओं में मातर बीस फीजदी वोट कॉंग्रेस को मिले तो एक बड़ा कारण हिंदी बैल्ट रहा था उनमें मजबूत कॉंग्रेस रही थी लेकिन अब हिंदी बैल्ट का असर थोड़ा ऐसा रहा कि सत्ता से बाहर कॉंग्रेस को होना पड़ा वापस लोटेंगे आपके पास वोटर देखिए हैं हाई होप्स है डेंजरेस मैं प् वो सब इन्वीजिबल है इसलिए कि डर के इनके जो डराने का ढंग है एडी का सीवी आई का अपना इंकम टैक्स का यह डराने के लिए डराते हैं बहुत से लीडर उदर चले गए और वो अपने आई डरा डरा के उनको उन्होंने लिया है तो इसी लिए वो जरूर हिंदी बेल्ट में अब इसके बाद आज के दिन बरू इंप्रू होगा और हमारे पहले से ज्यादा ओडम को आपने जो नेता गए वो भी वापस आने के संभावना होगी ने वो देखो जो गया गया आय अराम गया अराम बहुत होते हैं पॉलिटिक्स में मैं तिरपन साल से एक ही पार्टी में हो एक ही सिंबाल पर चुलके आ रहा हूं गाई बचड़ा था उसके बाद में हाथ सिंबाल था उसी पर अभी तिरपन साल से उसी में हो ना तो ऐसे भी लोग हैं जो पार्टी के लि एक बड़ा सवाल हिंदी बेल्ट का अज करने ता हम यह भी कर लेते हैं कि जब राम अंदिर मुर्ति स्थापना में कॉंग्रेस ने नहीं जाने का फैसला लिया राजनितिक कारणों से अब चुनाओ के मैदान में बुनाया जा रहा है राम विरोधी करार किया जा रहा है अनने पॉलिटीकल रिप्रेसेंटेटिव होता है राम मंदिर क्या पॉलिटीकल रिप्रेसेंटेटिव का था क्या पार्टियों का सम्मेलन था वो उन्हों ने उन्होंने मुझे अपोजिशन लीडर के नाते रासभा का दिये सोन्या गांदीजी को CPP चेर परसंस उनों ने दिया इसमें पार्टी कहां आगी और शुक मैं ये पूछना चाहता हूं मोदीजी को और उनके लोगों को अरे बार बार आप राममंदीर का क्यों उठाते हैं उन्हों तो मैनिफेस्टों में भी शामेल कर लिए रामायन उत्सों मनाइंगे अयुद्धा का विकास होगा ये अयुद्धा का एक ही विकास है बग्वान राम तो पूरा देश देख रहा दुनिया देख रहा ना तो आप क्या सिमीत करना चाहते हैं कि आयोध्या में भी सब कुछ हो जाए तो मैं मेरा कहina है बार बार हम लोकों को आप तीक नहीं मैं पूँचना जाता हूं अगर आपको इतना ही प्यार है सबसे और यूनिटी अगर आप चाहते हैं religiously सब लोग एक रहना चाहते हैं Hindu दर्म एक रहना चाहते हैं तो मैं पूशता हूँ कि आप कोविंद को जो हमारे रास्पती रहे उनको फार्लमेंट के फाउंडेशन के वक्त भी नहीं बुलाया है क्यों वो तो इंडिया के ढांचे में कांस्ट्यूशन में उच्छपत पर नमबर वन है उनको आपने नहीं बुला क्यों कि वो सीभिलगाश दे इन उसके बाद जब उसका उदीगाटन हो वहाँ उस वक्त उनको भी नहीं बुलाए मूरमान जी को भी नहीं बुलाए여 और उसके फाउंडेशन वक्त को नहीं बुलाए तो ये क्या है ये धर्शादा है कि संकोचीत बाऊगा और इन मुद्दों को ले कि आप पॉलिटिक्स करना चाहते हैं मैं हो सकता है मुझे वो दिये हैं मैं धन्यवाद देता हूँ लेकिन क्या आप लोग मेरे पूरे लोगों को दलितों को अंदर आने देंगे हर जगे हर मंदिर में पहला ये सोचो और कहो उसके बाद में बात करो राम का इंसल्ट करें अरे तुम तो इतने दलित लोग अस्पुर्श लोग और आदिवासी लोग और जो बैक्वर्ड्स के चोटे मूटे कम्यूटी से उनका तो अपमान कर रहे हैं अपमान करके और हमको बोलते हैं राम का अपमान राम काम अपमान क्यों करें हर आद में ह जो अपना विश्विद्यालै हिंदू विश्विद्यालै में वहाँ संपूर्ण नंद की मूर्थी बिठाने का प्रोग्रम था तो उन्होंने इनागरेट करने को गया बुलाये तो यही लोगंने लेकिन इनों इनागरेट करके बाहर निकल जई गंगाजल लाकर उसको दोके उसका ट्यूरिफिकेशन करें अगर मैं जाता क्या अटिट्टूड रहता है क्योंकि आपका अटिट्टूड भी नहीं बदला ना मेरो जो श्रद्दा है आपको जो श्रद्दा है उस भगवान को आप करो मेरी श्रद्दा इसी है हम कुछ करते हैं और मैं हमने हमारे पार्टी के लोकों को बोला जो जाना है वो जा सकते हैं उनका व्यक्तिकत वो श्रद्दा की बात है और हमारे पार्टी के जो उतरप्रदेश के लीडर्स थे अध्यक्ष थे उन्होंने अपना पूरे लोकों को ले लेकिन तुम वो मंदिर अभी भी कम्प्लीट नहीं हुआ, वन तर्ड कम्प्लीट हुआ है, उसको उद्गाडन करने के, क्या आप पूझा रहे हैं, मैं पूझत हूँ, अरे वहाँ सादू संत है, उनके हाथ से करो ना, यहां के यगन पूझा सब, जो हमारे हिंदू संस्कृ कुलती में है, उसके तैज चलो ना, सब तुम ही भाग रहे हो, भगवान के मंदिरों का उद्गाडन तुम करते हो, पार्लमेंट का उद्गाडन तुम ही करते हो, हर चीज अगर कोई होती है नहीं, उसका तुम किसी को भी अंदर आने नहीं जिते, सिर्फ अकेला आगमी कर जैसा कि पॉलिटिक्स में ये मोदी की गारेंटी है, ये मोदी है तो मुमकी नहीं, खुद ही बोलते हैं, अरे आप भूलो ना, आपनी पार्टी का नाम, क्योंकि ऐसा है देश में, पॉलिटिकल पार्टी के भी उसूल होते हैं, उन उसूलों के तहट हम चलेंगे, हम आपको ये दिलाएंगे, कुछ हो सकता है, हर बार वही बोलना, हर जगे वही बोलना, लेकिन एक बड़ा सवाल यहां भी बीजेपी खड़ा कर रही है, 2047 विक्षित भारत का कह रही है, और राजनितिक ग्रूप से इसे देखे तो कह रहे हैं, 2047 तक कॉंग्रेस सब्ता से बाहर रही है, देखो, मुद कुछ है ना हिंदी में, मुद ही लाग बुरा चाहे, तो क्या होगा, होगा वही जो मंजूरे कुदा होगा, तो जो भगवान को मंजूर है, वो होगा, लेकिन महीं इस बात को भी इसलिए नहीं महनता, महनत करना तब ही फल मिलता है, सिर्फ दुवाई मांगने से सब कुछ नहीं मिलता, संत तुकाराम जी नहीं यह कहा है, उनका मर अगर सिर्फ नवस करने से ही आपके पास नवस बोलते हैं क्या बोलते हैं जो लोग इश्वर को मांगते हैं तो तो होई मांगने से अगर बच्चे पएदा होते हैं तो कोई भी शादी नहीं कर लेता था अपने अवलाद पएदा करने के लिए हर आदमी जाता था भगवान के मंदीर को चार्च फेरे लगाता था शादी नहीं कर लेता था थोड़े सोचो ना साइंटिपिक थिंकिंग भी रखने दो सब अंदर शर्दा करके लोगों को आप अलग कर रहें सोचने से ठीक सोचने से एक सवाल यह भी बन जाता है क्योंकि जब भी कॉंग्रेस के साथ कुछ अच्छा हो रहा है तो कोई नो कोई बयान दे जाता है अब हालिया बयान सेंपित्रोदा ने दे दिया है राजनतिक करत में लागू करने की बात है हालांकि आपके गोष्णा पत्र में वो नहीं है जो हमारे गोष्णा पत्र में भी नहीं है उन्होंने अमेरिका में क्या का वो कोई पार्टी का स्टैंड नहीं है पार्टी का स्टैंड हमारे जो एलेक्शन मेनिफेस्टों में है वो है उसको तो आप इतना बड़ा चड़ा के कर रहे हैं, देखे, आपके मंगल सुत्र छीनना चाहते हैं, आपके घर में के सब सुना चांदी क्या-क्या है, वो सब लेना चाहते हैं, तो यह जो मैं पहले ही बोला, यह बच्पना स्टेटमेंट है, कोई ऐसा बात, अरे आप बात करो इंप्लामेंट में क्या किया आपने, दो-दो करोड नोकरियां देने की वाइदा आपने की, अब दस साल में 20 करोड नोकरियां देनी थी, दिये आप, 15 लाक रुपए हर घर को देने का वाइदा था, दिये आप, किसान के आमधानी डबल करने के आपका वाइदा था, दिये यह जो ग्यास इसकी कीमत्स हैं कम करने के बजाए उन्होंने जाधा कर दिया क्रूर आइल की प्राइस गिर गई है लेकिन इनके प्राइस बढ़ गए तो यह ऐसे लोग देश की भलाई नहीं सुстे, गरीबों की भलाई नहीं नहीं सुसते किसानों के बला ही नहीं सुछते हैं इसका मार किसको गिर रहा है इसका मार तो किसानों को गिर रहा है कीमते बढ़ रहे हैं और अगर इतने कीमते बढ़ रहे हैं और लोकों के आमदानी घट रही है मेंगाई बेरुजगारी तमाम उद्देह सर इंट्रू की समापती पे कुछ चीजें अलग भी होती है एक सवाल और हमारे जोग के दर्शकों का था वो सवाल था कि पीम हमेशा कहते हैं कि इस आइडिया नि एंडिय की तरफ मैं हूं चेहरा लिकिन इंडिक अलाइंस की तरफ पोण है यह वो कहते हैं कि अंडिय के तरफ हो जोगतें लेकिन इंडिया अलाइंस के तरफ जंता है जंता तई करेगी इंडिया आलाइंस का इलेक्शन होने के बाद हम लोग बैटींगे इत्ता ही चरहीं किस्टे से औरनेक बार AMY साथ uh हुआ है 2004 में 2009 में हुआ इससे पहले भी हुआ है विश्चनात पृदाव सिंग का भी हुआ है मोदी जी स्वरी हमारे मेरार जी देशाई का हुआ है तो आइज सिर मैं हूँ मैं हूँ कहिके अब मत कहो कोई ना कोई इंडिये में अपना इंडिया अलाइंस में पैदा होता है इंडिया अलाइंस के लोग मैचुर्ड है लीडर्स इनको वो बात बोलना नहीं चाहिए हम लड़िंगे जीतेंगे और कॉंग्रेस पार्टी हमेशा लड़ते रहती है जीते भी रहती है उनों भी एक जमाने में सिर्फ दो सीट किसे के साथ खतम करते हैं क्योंकि आपका बड़ा विराट अन्वाव ऐसा राजनिति कोई ऐसा किस्टा जो वर्तमान परिस्थितियों में आपके जीवन में ऐसा रहा हो जो आप इस परिद्रिश में भी जब देश में कॉंग्रेस पार्टी बात कर रही हो समीधान खत्रे म में लोक्तंत्र के मुल्यों की अभेलना हो रही है और जनता के बीच में न्याइक की बात लेकर जा रहे है तो कोई ऐसा एक राजनितिक किस्सा जो हमारे डर्शकों के साथ आप साजा करना चाहिए अपने अन्वाव के साथ अपने अपने जीवन से जड़ा हुआ ऐसी कोई स्मर्ती ऐसी कोई याद ऐसी मैं बहुत परेशानियां जिलाओं मैं 6-6 साल का था मेरी मेरा घर को बरबाद कि अंगार लगा दी मेरी मा मर गई मेरी बैन मेरी चाचा सब मेरे घर में जो आट नो नो थे पूरे जल के खाक हो जए और मेरे पिता जी कहीं खेतों में काम कर रहे थे तो उन्हों को बोला कि भई तुम तो या खेत में तुम्हारा गल्ब जल रहा देखो तुम्हारे पास दू-चार गल्ब जल रहे हैं जाओ किसने किया वो अब मैं बोल नहीं सकता लेकिन हुआ तब मैं अकेला कहीं खेल रहा था तो हमारे पिता-जी ने मुझे वहां से उठा के बीदर डिस्टिक्श था वहां से उठा के मुझे गुलवर गाला है और उनों ने मुझे पाला पोसा सिर्फ हम दो ही रहते थे पिता- इसाई मिलके नाइट शकूल में भी पड़े पिर उसके बाद में है प्रायमेरी स्कूल इडेट रहते उसमें प्राइड रहे उसके बाद हाइसकूल भी वही पड़े दिग्री भी वही करें, सब करें, तो मैं अकेला रहने से मेरे को भी हमारे पिताजी फुल फ्रीडम देते थे, मैं उसलिए स्टूडेंट्स मुवमेंट में ज्यादा था, मैं चुल के आया, लेबर यूनियन में मैं खुदी अपना एक एकटा करके उनको लेबर यूनियन का लीडर भी बना मैं प्रिशिदेंट भी बना, स्टूडेंट उनियन का प्रिशिदेंट बना, लॉज जी अपना नहीं था, मेरे जहत के लोग पर भाधेते, बहुत होगे तो दस यह पंदरा स्टूडेंट, दुहजार में, दूहजार स्टूडेंट्स में कम से कि म सिर्थ दस पंद्रा बच्चे से रुकास के रेज़े देज़ें, जाती पर हर चीज नहीं होता, काम आप करो, लोग आपको चाहते हैं, तो हमने हर चीज देखते गए, और 65 में हम ग्राजुशन किये, 67 में लॉग ग्राजुशन किये, 68 में हमारी शादी हो गई, 68 में बार काउंसिल एक्जाम पास होके महीं, शुरू किया था प्रैक्टिस, चोटी-मोटी, जो अमारे सिवराज पाटी यहां आप थे, और तुमारे राजस्तान के भी चीट जस्टिस थे, उनके पास नहीं, थोड़े दिन, काम किया, फिर 69 में, कॉंग्रेस स्प्लिट हुआ, तो मेडम गांदी जी वहाँ पर गुलवर्ग आये, आने के बाद, उन्हों जब आये, तब सब यंग बच्चे थे, दूसरे कोई नहीं थे, क्योंकि डरते थे, उस वक्त, इंडिकेट की गवर्मेंट थी, तो कोई हम इंग बूल गए, गए तो फिर, एक महिने में, दो महिने में, मुझे, ब्लॉक प्रसिडेंट बनाया गा, ब्लॉक से फेवर, डिस्टिक में बने, डिस्टिक में बने, ये मेले भी बने, आइसा करते करते लंबी है, हमारा जो रास्ता, हमने जो रास्ता तही करा है, यहाद दक, वो लोगों का प्रेम लोग चाहते हैं, उसलिए ये एक पंद पर आये, मैं लोगों का धनिवाद करता हूँ, खासकर हमारी गुर्मट कल, जिन जगे से मेने को नह बार चुनाये लो तोटल में 12 एलेक्षन में 11 जेता है, और उसके बाद अब रास्तावा मेंबर रहा, मैं कम से कम 10 साल CLP लीडर रहा, 4 साल कॉंग्रेस प्रेसिडेट रहा, फिर अब कॉंग्रेस प्रेसिडेट अल इंडिया का हूँ, तो आइसाल बहुत लंबी लिस्ट है मेरा, और कभी मैं पॉलिटिक्स में डरा नहीं, और पॉलिटिक्स में जो डरता है, वो आना ही नहीं, क्योंकि हमारा टार्गेट रहता है कुछ चीजे उसूल करने के लिए, उन उसूलों पर चलने के लिए, तो वैसे हम चलते चलते आएं, और सुनिया गांधी जी ने हमको एक जुम्यदार दिये है, रिस्पॉंसमिटी, तो उनको एक उन्होंने जो भरोसा हम पे रखा है, उसको निभाना ज़रूरी है, उसके लिए हम पूरी कोशिच करेंगे, कि उनके नाम को भी दबा नहीं आना चाहिए, और उन्होंने जो भरोसा हम पे रखा है, उसको हम वो भरोसे को काइम जी, थांक्यू सो मच मलुका जी, खडगे जी, थांक्यू, महबत और न्याय का पैगाम कॉंग्रेस असबार भारत की जनता को दे रही है, मलिका जुन खडगे का वेसपश तोर पर कहना है कि चुनाव कॉंग्रेस पार्टी नहीं, उनके बेहाब पर ये जनता लड़ रही है, फैसला धीरे-धीरे करके EVM में कैद हो रहा, चार जुन को खुलेगा, तो एक बार फिर से कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्स मलिका जुन खडगे जी से रूबरू होने की कोशिश करेंगे, तब तक आप अपने मुद्दों पर, अपनी जरूरुतों पर और इन सवालों पर बने रहीएगा, फिलाल के लिए नवश्कार.